दोस्तों, आज अमेरिका की तरफ से भारत को अपना वो हथियार देने की तैयारी कर ली गई है जिसने रशिया और यूक्रेन के युद्ध में रशिया की कमर को पूरी तरीके से तोड़कर रख दिया था। और जो हथियार अमेरिका भारत को देने जा रहा है, इस हथियार की मांग भिखारिस्तान की तरफ से भी अमेरिका से की गई थी, लेकिन उस समय अमेरिका ने भिखारिस्तान को इस हथियार को देने से बिल्कुल साफ-साफ मना कर दिया था। और अब जब ये हथियार भारत को मिलने जा रहा है, इससे ये बात तो कंफर्म हो चुकी है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री यानी कि शहबाज शरीफ की तरफ से अमेरिका को गालियां जरूर दी जाएंगी, क्योंकि अमेरिका की तरफ से ये हथियार तो भारत को दिया ही जाएगा, साथ में इस हथियार की टेक्नोलॉजी भी अमेरिका की तरफ से भारत को दी जाएगी। अभी तक आप समझ ही चुके होंगे कि यहाँ पर मैं अमेरिका की javelin missile की बात कर रहा हूं और जो लोग javelin missile के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं वो केवल इतना समझ लीजिए कि ये दुनिया की सबसे बेहतरीन man portable anti tank guided missile है। इस मिसाइल की मदद से ही यूक्रेन ने रशिया और यूक्रेन के नक्शे को पूरी तरीके से बदल रखा है, क्योंकि जिस समय रशिया और यूक्रेन युद्ध की शुरुआत हुई थी उस समय रशिया के टैंकों ने यूक्रेन की हालत को खराब कर दिया था, लेकिन फिर उसके बाद अमेरिका की तरफ से यूक्रेन की सेना को javelin missile दी गई थी और इन्हीं javelin missile की मदद से यूक्रेन ने रशिया के बहुत से टैंकों को तबाह कर दिया था। इस मिसाइल की मदद से हम दुश्मन देश के bunker, check post, tank, artillery gun को तबाह कर सकते हैं। फिलहाल इस तरीके की एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल की हमारी सेना को सख्त जरूरत है और हमारी सेना की इसी जरूरत को पूरा करने के लिए अमेरिका अब मैदान में आ चुका है और इस समय अमेरिका भारत के अंदर ऐसे पार्टनर की तलाश कर रहा है जो javelin missile का प्रोडक्शन भारत में कर सके। और जैसे ही अमेरिका को ये पार्टनर मिल जाता है उसके तुरंत बाद ही अमेरिका javelin missile को भारत के अंदर बनाना शुरू कर देगा। इस मिसाइल की कुछ खासियतों की बात की जाए तो ये मिसाइल 4 किलोमीटर की रेंज में टारगेट को हिट कर सकती है और इस मिसाइल के अंदर 9 किलोग्राम तक के high explosive tandem charge warhead को लगाया जा सकता है और इतना ज्यादा वॉरहेड लगे होने की वजह से ये मिसाइल काफी आसानी से दुश्मन देश के टैंक और आर्टिलरी गन के चीथड़े उड़ा देती है। इस तरीके की एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल को हमारी सेना 8000 की संख्या में खरीदना चाहती है। इस समय देखा जाए तो डीआरडीओ की तरफ से भी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल को बनाकर तैयार कर लिया गया है और हमारी इस एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल की रेंज भी 4 किलोमीटर के आसपास होने वाली है। और अमेरिका के इस अनाउंसमेंट के बाद से ही भिखारिस्तान की नींद पूरी तरीके से उड़ चुकी है, क्योंकि जहां पर भिखारिस्तान की तरफ से ये प्लानिंग की जा रही थी कि हम javelin मिसाइलों की मदद से भारत के टैंकों की धज्जियां उड़ा देंगे, वहीं पर अब पाकिस्तान के साथ बिल्कुल उल्टा होने वाला है। अब भारत ही पाकिस्तान के टैंकों की धज्जियाँ उड़ाएगा। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको अमेरिका से javelin missile को लेना चाहिए या फिर आपका ये मानना है कि हमको स्वदेशी टेक्नोलॉजी के दम पर बनी हुई एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल को खरीदना चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.